हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम लोग gk gs के प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। इस वीडियो में हम लोग SSC, CHSL, MTS, CGL और सीपीओ एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट प्रश्न को जानेंगे। यहाँ पे एक बात अच्छी तरह से समझिए आप लोग, जो प्रश्न सीपीओ एग्जाम में पूछा जाता है वही प्रश्न एमटीएस एग्जाम में भी पूछा जाता है और उसी प्रश्न को सीएचएसएल एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसलिए अगर आप सीएचएसएल एग्जाम या फिर एमटीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सीजीएल एग्जाम में पूछे गए प्रश्न और सीपीओ एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट प्रश्न को भी जानना होगा। समझ में आ गया? जैसे देखिए, ये प्रश्न सीपीओ एग्जाम में भी पूछा गया है, इसके बाद एमटीएस एग्जाम में भी पूछा गया, इसके बाद सीएचएसएल एग्जाम में भी पूछा गया है। समझ में आ गया आप लोगों को? पहला प्रश्न को देखिए और उसको ध्यान से समझिए। पहला क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति को डैश वर्षों की अवधि के लिए चुना जाता है। ये प्रश्न एसएससी सीजीएल एग्जाम 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच वर्ष। उपराष्ट्रपति के कार्यकाल होता है पाँच वर्षों का। इसके बाद आपको पता होनी चाहिए राष्ट्रपति का भी कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का। इसके बाद आपको ये भी पता होनी चाहिए प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो प्रधानमंत्री का भी कार्यकाल होता है पाँच वर्षों का। ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। समझ में आ गया यहाँ तक? इसके बाद अगला प्रश्न को देखिए और उसको ध्यान से समझिए। अगला क्वेश्चन है, C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है? ये भी प्रश्न S S C C G L exam 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, bleaching powder. Bleaching powder का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ सी एल टू। समझ में आ गया? आगे समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? ये प्रश्न SSC CHSL EXAM-2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो ये है पामीर का पठार। पामीर का पठार आपको ऑप्शन में नहीं दिया गया और ये ये स्थित है तिब्बत में, इसलिए इस पठार को तिब्बत का पठार के नाम से भी जानते हैं। समझ में आ गया? और आपको ऑप्शन में क्या दिया गया है? तिब्बत का पठार दिया गया है ऑप्शन बी में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका सही आंसर। समझ में आ गया? अगला प्रश्न को समझिए अब। अगला क्वेश्चन है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? ये भी प्रश्न SSC CHSL EXAM-2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, tennis. Tennis से संबंधित है डेविस कप। एक वीडियो आप लोगों को कौन सा शब्द किससे संबंधित है, किस खेल से संबंधित है, इसके ऊपर जल्द ही प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, आगे बढ़े, अगला प्रश्न को समझिए अब।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली गुजरात राज्य से संबंधित है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, एसएससी सीजीएल एग्जाम 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गरबा। गरबा नृत्य गुजरात राज्य से संबंधित है। समझ में आ गया। इसके बाद बाकी ऑप्शन के बारे में समझिए। ऑप्शन बी में आपको दिया गया है कथक, तो कथक किस राज्य का नृत्य है? ये नृत्य है यूपी का, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद आपको ऑप्शन सी में दिया गया है कथकली, तो ये कहाँ का नृत्य है? ये नृत्य है केरल का, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। समझ में आ रहा है? आगे समझिए। ऑप्शन डी में आपको दिया गया है बिहू, तो ये कहाँ का नृत्य है? ये नृत्य है असम राज्य का। इतना बात आपको पता होनी चाहिए। समझ में आ गया। अगला प्रश्न को देखिए और उसको ध्यान से समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है। जैसे देखिए सीपीओ एग्जाम में पूछा गया है, इसके बाद एमटीएस एग्जाम में भी पूछा हुआ है, इसके बाद सीएचएसएल एग्जाम में भी पूछा हुआ है, आगे भी ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो वर्ष ग्यारह महीने, इसके बाद सत्रह दिन लगा था भारत के संविधान के निर्माण में। समझ में आ गया, ये बात आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न को देखिए और उसको ध्यान से समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये स्थित है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, और ये बात आपको याद रखनी है। समझ में आ गया। अगला प्रश्न को देखिए और उसको ध्यान से समझिए। अगला क्वेश्चन है, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? ये प्रश्न एसएससी सीएचएसएल, इसके बाद एमटीएस और सीजीएल एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ बहत्तर। उन्नीस सौ बहत्तर में भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। समझ में आ गया। अगला प्रश्न को देखिए और उसको समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, ओडिसी नृत्य शैली मूल रूप से किस राज्य से संबंधित है? ये प्रश्न एमटीएस एग्जाम 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Orissa. Odisha हो जाएगा इसका सही आंसर। ओडिसी से आपको याद रखना है उड़ीसा। इसके बाद बाकी ऑप्शन के बारे में भी आपको पता होनी चाहिए, समझिए उसको।
केरल का कौन सा नृत्य है? केरल का नृत्य है कथकली, ये बात आपको याद रखना है। इसके बाद तमिलनाडु का कौन सा नृत्य है? तमिलनाडु का नृत्य है भारतनाट्यम। इसके बाद आंध्र प्रदेश का आपको याद रखना है कुचिपुड़ी नृत्य है आंध्र प्रदेश का। इतना बात आपको याद रखना है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न को समझिए। अब अगला क्वेश्चन है, भारत की सीमा डैश में म्यांमार से लगती है। ये प्रश्न MTS EXAM-2022 में पूछा हुआ प्रश्न है। इस प्रश्न को आप लोग मैप से समझिए, अच्छी तरह से समझ में आएगा। ये है हमारा भारत और इसके बाद यहाँ पे आपको देश दिखाई दे रहा होगा, ये है म्यांमार। और आपसे क्वेश्चन में पूछा गया भारत की सीमा डैश में म्यांमार से लगती है, यानी कौन से डायरेक्शन में भारत की सीमा म्यांमार से लगती है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे डायरेक्शन को समझिए, इधर का डायरेक्शन होता है पूरब, इसके अपोजिट का डायरेक्शन हो जाएगा पश्चिम, और ऊपर का डायरेक्शन होता है उत्तर और नीचे का डायरेक्शन होता है दक्षिण। ये बात आपको पहले से पता होगा। अब आपसे पूछते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा, भारत के किस दिशा में म्यांमार स्थित है? तो आपका जवाब होगा भारत के पूरब के दिशा में म्यांमार स्थित है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number D. Option number D में दिया गया है पूरब, जो इस क्वेश्चन का हो जाएगा सही आंसर। समझ में आ गया। आगे बढ़े, अगला प्रश्न को देखिए। अब अगला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा का नारा किसने दिया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।